आप देखिए यह विडियो, माया ट्यूटर पर मुफ्ट कूपन कोड साइट पर बैनर में दिया गया है, अभी पंजी करन करें, फ्री में ओनलाइन क्लास लें हमारे देश में कई प्रतिभाशाली शिक्षन शिक्षक हैं, प्रहिनिया और बेरोजगार बहुत कम दरों पर कक्षाएं लगाकर जीवन यापन करते हैं, लेकिन जब कॉविड आया तो वे क्लास नहीं ले सके, इतने सारे महान शिक्षन आप्पन करें, के आगमन के साथ कई ने अपने छात्रों को खो दिया है, वेब साइट को बड़ी रकम में नहीं बनाया जा सका, लेकिन इस प्रकार के होम ट्यूशन का उप्योग शिक्षक माया ट्यूटर्स डॉट कॉम पर बहुत कम मासिक दर पर कक्षाएं लेने के लिए कर सकते हैं, य साथ ही अब आप जूम एप और गूगल मीट के जरिये लाइव क्लासेज ले सकते हैं, यह सब माया वेब पोर्टल के जरिये बड़ी आसानी से किया जा सकता है, आपके छात्रों के अलावा अन्यदूर के छात्र इस पोर्टल के माध्यम से आपको धून सकते हैं, उन्हें अपना छात्र बनाएं और कक्षाई लें, एक और विशेशता यह है कि आपको बहुत सारे चूशन चात्र मिलते हैं, इस युग में जहां शिक्षा एक व्यवसाई बन गया है, यह साबित करके कि शिक्षा केवल एक व्यवसाई नहीं है, अपने कौशल को साबित करें, बह अगर आप सिर्फ एक बार क्लास लेते हैं, तो आपको बाद में क्लास नहीं लेनी पड़ेगी, बिना किसी की मदद के अभी देमो आजमाएं, माया चूटर दॉटर ओनलाइन ट्यूशन क्लास लेने के लिए आपको एक वेबसाइट बनानी होगी, यह बहुत महेंगा है, लेकिन सामान्य शिक्षक इस वेबसाइट के माध्यम से बहुत ही कम लागत में ट्यूशन ले सकते हैं प्रोबोटिक्स क्लास क्या है? प्रोबाद में ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं है, अधिक जानकारी के लिए यह कैसे काम करता है, देखें माया वेब पोर्टल पर मैं किन विशयों की ट्यूशन ले सकता हूँ? स्कूल पाठ्यक्रम, कॉलेज पाठ्यक्रम, पश्चिमी संगीत, करनाटक संगीत, संगीत वाद्ययंत्र, नृत्य, खाना बनाना, सिलाई चित्रकारी, पी एस सी, बैंक प्रवेश कोचिंग, भाशा अध्ययन, आप लेखानकन, मनो विज्ञान, दर्शन, यह सब विशय ज हैं, शिक्षक छात्रों से फीस कैसे लेते हैं, फीस सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए, इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पैमेंट वॉलेट क्यू आर कोड प्रदर्शित करने के विकल्प हैं, क्या मुझे माया ट् चात्र शुल्क में से कोई कमीशन देना होगा? नहीं, इस वैब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों से केवल किराया लिया जाता है, शिक्षकों से कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाता है, माया पोर्टल के माध्यम से ओनलाइन ट्यूशन सुविधा की दर क् माया बहुत कम मास्से किराया लेती है, अधिक जानकारी के लिए मूल्य देखें, क्या मुझे भुगदान करने से पहले डेमो मिल सकता है? जी हां बिल्कुल आपको साथ दिन का डेमो मिलेगा, शिक्षकों के लिए डेमो प्राप्ट करने के लिए क्या करें? यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो डेमो उपलब्ध होगा डेमो कितने दिनों में उपलब्ध होगा यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं यदि आप एक छात्र के रूप में पंजी करण करते हैं, तो आप इस पोर्टल पर पढ़ाने में सक्षम नहीं होंगे। शिक्षक का पंजी करण कैसे करें? डेमो कैसे प्रापत करें? अगर आप शिक्षक हैं तो यहां शिक्षक के रूप में पंजी करण करें। पहले इस form को भरेन, नियम और शर्ते स्वीकार करें, रजिस्टर पर क्लेक करें अपने mail पर जाने के बाद, माया ट्यूटर सक्रियन mail खोलें, सक्रियन लिंक पर क्लेक करें Member login का चायन करने के बाद, अपना mail ID और password दर्ज करें और फिर login करें यह आ, Google के साथ login चुने, देमो अब तैयार है, अपनी profile संपादित करें यह विडियो देखें, अपना पार्थ्यक्रम और module बनाएं डेमो के बाद, माया वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों के लिए क्या दर है? कृप्या यह कीमत देखें इस पोर्टल पर कितने पार्थ्यक्रम सूची बद किये जा सकते हैं? पार्थ्यक्रम असीमित के रूप में सूची बद किया जा सकता है इस पोर्टल में कितने चात्रों को जोड़ा जा सकता है? आप असीमित चात्रों को जोड़ सकते हैं क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है? आप यूट्यूब लाइव विडियो लिंक को सूची बद करके लाइव क्लास ले सकते हैं अभी रजिस्ट करें और अधेग जानकारी के लिए डेमो आजमाएं पार्थ्यक्रमों को सूची बद करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है? एक बार शिक्षक बंजीकृत हो जाने के बाद पार्थ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं? पीडियेफ कैसे सूची बद करें और लाइव क्लास कैसे लें? इस पर हर जगह वीडियो होंगे. आएए इन वीडियो को देखें और पार्थ्यक्रम की सूची बनाएं. मैं एक छात्र हूँ. क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्क देना होगा? नहीं. यह छात्रों के लिए सौ प्रतिशत मुफ्थ है. छात्र शिक्षक और पार्थ्यक्रम पा सकते हैं. लेकिन ट्यूशन फीज सीधे शिक्षकों को देनी होगी. मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पार्थ्यक्रम कैसे ढूंड सकता हूँ? पार्थ्यक्रम का नाम शिक्षन विशय. संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहां खोजें. यहां अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें. स्थान दर्ज करें और खोजें. अब आप चयनित क्षेत्र में शिक्षक पा सकते हैं. यदि आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते, तो अन्य स्थानों के नामों से खोजें. वर्तमान शिक्षकों का वेब पोर्टल खोलें. अब आप इस शिक्षक का संपर्ग पत वॉट्सेप नंबर और पार्थ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं, यहां आप सीधे शिक्षकों के वॉट्सेप पर चैट कर सकते हैं, या शिक्षक यहां मेल द्वारा ट्यूशन की जानकारी मांग सकते हैं, लेकिन अगर आप शिक्षक की जानकारी नहीं देख पा रही हैं तो आपको पंजी करन या लॉग इन करने की आवश्यक्ता है एक रजिस्टर क्या है? लॉग इन क्या है? यदि आप इस वेब पोर्टल पर पहली बार जा रहे हैं, तो आपको पंजी करन करना होगा यदि आप एक छात्र हैं, तो आपको यहां एक छात्र के रूप में पंजी करन करना होगा मत भूलो, यदि आप एक छात्र हैं, तो केवल पहली बार एक छात्र के रूप में पंजी करन करें यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो आप इस पोर्टल पर अध्यान नहीं कर पाएंगे सबसे पहले छात्रों को यहां पंजी करन करना होगा इन सभी फॉर्म को भरें आपके मेल पर जाने के बाद माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल खोलें एक्टिवेट लिंक पर ख्लेक करें रजिस्टर अब पूरा हो गया है अब आप अपनी मेल आईडी और पासवर्ट डाल कर लॉग इन कर सकते हैं चयान करें मेंब पहुँज अपनी मेल आईडी और पासवर्ट से लॉग इन करें या गूगल के साथ लॉग इन का चयान करें उन विशयों और शिक्षकों को खोजें जिनकी आपको आवश्यकता है इसके लिए यहां खोजें प्राम बाल करें बड़िए और उनकी और लॉग आपकों को खोजें के लिए यहां प्रण गट मेंदें के लिए एन श०ुष अर तुष्ड़ में भ्रबबबबूदका जान करें बाल के लिए को एनकी दोग्ट को व्र्रबबबबब। झाल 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 झाल